Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. <laughs> तो हम लोग यूजीसी फेलोशिप्स की बात कर रहे हैं और इस वाली श्रृंखला में, इस सीरीज़ में नेक्स्ट हमारी fellowship है NFPWD, यानी कि physic, means physically, physically weak sections के लिए National Fellowship अवार्ड की जाती है। इसके लिए आपको क्या ज़रूरत है क्या नहीं, इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर जो वीडियो है, मतलब जो आपकी NFPWD है, यानी National Fellowship for PWDs for MPhil and PhD। अगर आप PWD section को बिलोंग करते हैं, यानी कि person with difficult, uh, means disabilities, जिसमें कम से कम 40% uh, फिजिकली इम्पेयर्ड है, हैंडीकैप्ड हैं, उन कंडीशंस में आपको अगर एमफिल और phd करनी है इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तो एक यूजीसी की तरफ से fellowship दी जाती है। Total number of fellowship is 200। JRF दिया जाता है हर साल जिन स्टूडेंट्स के पास कुछ डिसेबिलिटी है उनको, सो that आपकी ये जो चीज़ें हैं इनको इक्वल राइट्स मिल सकें, सो that आप उसको इक्वली फाइट कर सकें। तो किसको मिलती है NFPWD, ध्यान दीजिएगा, कोई भी स्टूडेंट जिसके पास कुछ डिसेबिलिटी है, जिसने PhD या PhD या एमफिल डिग्री में एडमिशन लिया है by completing the required formalities for the admission, यानी कि किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर किसी भी फॉर्मेलिटी को कंप्लीट करके, लाइक कोई एग्ज़ाम हो सकता है, एंट्रेंस एग्ज़ाम, कोई इंटरव्यू हो सकता है, उन सब चीज़ों को पार करते हुए आपने उस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन ले लिया है और अब आप इस fellowship के लिए एलिजिबल हैं, अब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? जो भी अगर आपका आपने अप्लाई कर लिया है, आपको ये fellowship मिल जाएगी अगर सारे criteria फुलफिल होते हैं। जो स्टार्टिंग के 2 इयर्स होते हैं उसमें आपको मिलती है JRF, और अगर हमारा JRF सही रहता है तो हमको बाद में प्रमोट करके SRF मिल जाता है, यानी सीनियर रिसर्च fellowship मिल जाती है। तो जो भी सीनियर रिसर्च वर्क है उसको 3 मेंबर की टीम पूरा इसको सेट करती है, रिसर्च कमेटी यूनिवर्सिटी डिसाइड करती है, और वो उस रिसर्च वर्क को एनालाइज करके आपका बताते हैं कि क्या है, यानी इसमें कौन-कौन होना चाहिए। इसमें आपके सुपरवाइज़र होने चाहिए, डिपार्टमेंट का हेड होना चाहिए और एक आउटसाइड एक्सपर्ट होना चाहिए उसी सब्जेक्ट में। अगर मान लीजिए आपकी ये प्रोग्रेस सही नहीं है तो उस JRF को तुरंत टर्मिनेट कर दिया जाएगा। और इस पूरी चीज़ों को देखने के लिए, फाइनली अप्रूव करने के लिए होते हैं vice chancellor of the university, यानी कि वीसी। कितने टाइम के लिए, इसके लिए आपको NET is not required. So ऐसा नहीं है कि अगर आपका नेट क्वालिफाइड है तभी आप कर सकते हैं, नहीं, अगर आप फिजिकली चैलेंज्ड हैं तो आपके लिए नेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको JRF के लिए अप्लाई करना होगा इन द NFPWD section after your registration. And इसमें आपके तीन, अगेन तीन चीज़ों के लिए fellowship है, एम फिल के लिए, phd के लिए या फिर इंटीग्रेटेड एम फिल then PhD के लिए। मैक्सिमम ड्यूरेशन एम फिल की होती है टू इयर्स और phd की होती है फाइव इयर्स। फाइव इयर्स में टू इयर्स तक होता है जे आर एफ और बाकी के तीन साल आपको मिलता है एस आर एफ, चाहे आप इंटीग्रेटेड phd कीजिए या नॉर्मल phd कीजिए। एम फिल में आपको केवल जे आर एफ मिलता है, इसमें आपको एस आर एफ नहीं मिलता क्योंकि एम फिल सिर्फ दो साल की ही होती है। क्या fellowship का अमाउंट है? तो देखिए fellowship amount is twenty five thousand per month दो सालों के लिए और बाकी के जो तीन साल बचे उनके लिए आपको twenty eight thousand per month S R F मिलता है। ह्यूमैनिटी एंड सोशल साइंस में, जिसमें आर्ट्स और फाइन आर्ट्स भी आते हैं, उन सब्जेक्ट्स में आपको कंटिजेंसी मिलती है टेन थाउजेंड रुपीज़ स्टार्टिंग के दो साल के लिए और बाद के तीन सालों के लिए आपको twenty thousand five hundred rupees per annum मिलती है। साइंस टेक्नोलॉजी के लिए, science engineering and technology section के लिए twelve thousand per year for starting two years and twenty five thousand for the remaining tenure. Departmental assistance भी मिलता है सभी सब्जेक्ट्स के लिए थ्री थाउजेंड पर एनम का हर स्टूडेंट को, ताकि अगर वो होस्ट इंस्टीट्यूट के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कुछ लेना चाहें, लाइक फॉर एग्जांपल मैं एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ, लाइक अगर आप अपने डिपार्टमेंट में कुछ चीज़ छोटी मोटी लेते हैं, किसी चीज़ के लिए हेल्प करते हैं, तो उसके लिए आप छोटा मोटा कुछ जो तीन हज़ार के अंदर आ जाता है एक साल में, वो भी आप खर्च कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। अगर विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए two thousand rupees per month दिया जाता है फॉर द एस्कॉर्ट या रीडर। सारा सिलेक्शन यहाँ पर, ओके, यहाँ पर आपका जो भी सिलेक्शन है it is based on the registration process only. तो रजिस्ट्रेशन करके आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप सिलेक्टेड होते हैं तो फिर आपको ये fellowship अवार्ड हो जाती है। ध्यान रखिएगा साल में सिर्फ एक बार मिलती है और सिर्फ टोटल टू हंड्रेड स्टूडेंट्स को ही मिलती है, ठीक है। इसके अंदर भी अपने अपने कोटे रहते हैं, यानी कि पीडब्ल्यूडी सेक्शन में सारा जो गवर्नमेंट के नॉर्म्स होते हैं उन सबको फॉलो किया जाता है, जिसमें जनरल, देन उसके बाद S C, S T, O B C सभी के कोटे रिजर्व्ड होते हैं। Okay, thank you so much guys. Please अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो please do not forget to like, share and subscribe. मैं आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन जो होती हैं इनकी पीडीएफ अपने telegram channel पर दे देती हूँ और उसकी जो लिंक है वो आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिएगा telegram channel सो दैट आपको सारी पीडीएफ, सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you guys, take care, bye bye.